गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ मेरी आवाज़ और विजुअल्स आप तक पहुँच रहे हैं। सभी को नमस्कार, सभी को वेरी गुड इवनिंग। चलिए शुरुआत करते हैं आपके संग सेशन की आज की। अपना एमसीक्यू सेशन दोस्तों यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर है। आइए बात करेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस की नेक्स्ट थर्टी मिनट के अंदर। उम्मीद कर रहा हूँ सेशन आपने देखा होगा, थोड़े पहले एक सेशन लिया था मैंने यूट्यूब के ऊपर, कुछ अनाउंसमेंट किए थे मैंने इसमें आपके लिए। उम्मीद कर रहा हूँ सेशन आपने देख लिया होगा। ओके दोस्तों, और ये अपना क्यूआर कोड है किस बात का, अपने व्हाट्सएप चैनल का दोस्तों। अगर आपने अब तक स्कैन नहीं किया, नहीं ज्वाइन किया तो कर लीजिएगा इस चैनल को यार आप लोग फटाफट, जिससे आपको सीधे जुड़ने का मौका मिले। ठीक है, तो अगर आपने नहीं स्कैन किया अब तक तो स्कैन कर लीजिए इस चैनल को, जुड़ जाइए मेरे साथ हमारे व्हाट्सएप चैनल पर। जस्ट आइए, चलिए आगे बढ़े दोस्तों। आ, मैं कुछ अनाउंसमेंट कर चुका हूँ ऑलरेडी आपके साथ, अपनी वीडियो देख लिया होगा, नहीं देखा देख लीजिएगा प्लीज़ जाके आप लोग वीडियो, और जिसमें मैंने कैप 2.0 का अनाउंसमेंट कर दिया आपके लिए। और जो अपने 40 टेस्ट दोस्तों ये आने वाला है ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च है दोस्तों, जिसमें यूट्यूब पर डिस्कशन होगा, पूरा डिस्कशन ऑनलाइन डिस्कशन यूट्यूब पर होगा। 30 क्वेश्चन पर टेस्ट, 40 टेस्ट दोस्तों, plus 8 mock test, 100 question each के, तो 2000 एमसीक्यू है दोस्तों, जहाँ 30 क्वेश्चन पर डे होगा आपका टेस्ट 40 दिन तक, और 8 क्वेश्चन मॉक टेस्ट है दोस्तों, फुल मॉक टेस्ट हैं आपके, ये 800 क्वेश्चन ये होंगे आपके। तो ऑलमोस्ट 2000 क्वेश्चन हम लोग करेंगे यहाँ पर। आ, आपके सामने ऑफर भी लिखा है दोस्तों यहाँ पर। सर क्लास पूरा यूट्यूब पर होगा, PDF और सॉल्यूशन के लिए आपको जाना पड़ेगा ऐप पर, जहाँ आपको क्लास के टेस्ट, उसके PDF, सॉल्यूशन आपको मिलेंगे आपको ऐप के ऊपर दोस्तों। कल से सुबह दस बजे से कोर्स चालू हो जाएगा, इसका इसका रजिस्ट्रेशन छब्बीस तारीख तक ऑन रहेगा दोस्तों आपके लिए, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं आपके टेस्ट की आज के। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आइए बताइए इसका आंसर क्या होगा। ओके, पहला सेशन दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ई जागृति, और बताइए unified portal that provides simple, fast and cost effective consumer dispute resolution software at all levels. तो कंज्यूमर वेलफेयर के लिए बनाया गया है दोस्तों इसको, ऑनलाइन शिकायती मंच एक प्रकार का ये। आ, इसमें एआई और एमएल का यूज़ किया गया है, ये कहना है हमारा। और तीसरा, इसे एनआईसी ने तैयार किया है। कितने कथन सही हैं पूछा गया है, how many statement are correct. बताएं दोस्तों, कुछ ट्राई कर सकते हैं इसका। इसको एनआईसी ने तैयार नहीं किया है सर, ये तैयार है इस पर और इस पर भी। क्या एनआईसी ने तैयार किया है इसको? क्या इसको एनआईसी ने तैयार किया है बताइए मुझे। दो स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, यहाँ पर कोई समस्या नहीं है, ज्ञानवर्धक है। तीसरा स्टेटमेंट क्या कहते हैं दोस्तों इसके बारे में आप लोग, आइए बात करें। इसका तीसरा स्टेटमेंट ठीक है दोस्तों, जी हाँ, e Jagriti department of consumer affairs ने तैयार किया है। तो बताया मैंने एक पोर्टल आपको, यहाँ पर पोर्टल है जो कि निवाद विवाद निपटान के तैयार करे किया गया है, ठीक है। तो ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए दोस्तों यहाँ पर ये इसको तैयार किया एनआईसी ने, जो आता है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स में, ठीक है। तो तैयार किया इसको एनआईसी ने। आ, ये प्रकार से यहाँ पर ये पूरा इंटीग्रेट करेगा जितनी भी शिकायती प्लेटफॉर्म आपके पास हैं, ई दाखिल है या फिर आपका कॉन्फोनेट है या फिर आपका एनसीआरडीसी केस चल रहे हैं, सबको ये इंटीग्रेट करेगा दोस्तों, सबको इंटीग्रेट करेगा आपका ये आपका ये पोर्टल नोन एज ई जागृति। पहले का आंसर सी है और आंसर सही है दोस्तों, यहाँ पर सभी आंसर सही है। आइए दोस्तों दूसरे क्वेश्चन में चलते हैं आपके साथ। B A P S temple जो भी याद होगा आपको, दुबई में शुरू किया गया था, मोदी साहब ने उद्घाटन किया था लास्ट मंथ उसका। क्या जानते हैं? It is the first Hindu temple in UAE. ये पहला टेम्पल बनाया गया यूएई के अंदर, हिंदू टेम्पल है पहला जो बनाया गया यूएई में। दूसरा, to hide the significance of Indian architecture built in Besar शैली, दोस्तों बेसर शैली बनाया गया है टेम्पल। और तीसरा, it's only Indian marbles which include pink sandstone from Rajasthan. इसे केवल भारतीय संगमरमर से बनाया गया है, uh, जिसमें पिंक सैंडस्टोन आया है राजस्थान से। क्या कहते हैं दोस्तों, आपके सामने तीन स्टेटमेंट दिए हैं यहाँ पर, तीन स्टेटमेंट आपके स्क्रीन पर हैं दोस्तों, क्या कहेंगे इसके बारे में आप लोग?
आ, हिंदू मंदिर है, जी हाँ हिंदू मंदिर है, पहला मंदिर है, बिल्कुल ठीक बात है। बेसर शैली का नहीं है दोस्तों, नागर शैली का मंदिर है, नागर स्टाइल टेम्पल है दोस्तों, याद रखना है हमको, ये नागर स्टाइल टेम्पल है। और इटालियन मार्बल है इनसाइड, इसके इटालियन मार्बल है इनसाइड, और आउटसाइड लगाया गया है पिंक सैंडस्टोन फ्रॉम राजस्थान। जी हाँ, तो ओनली इंडियन मार्बल नहीं है, इसमें पिंक मार्बल का भी यूज़ किया गया है। ठीक है दोस्तों, सेकंड स्टेटमेंट गलत है बेटा, वेसर स्टाइल नहीं है, बेसर स्टाइल नहीं है, नागर स्टाइल में टेम्पल बनाए दोस्तों ये, तो ये गलत है, ये सही है और ये भी गलत है। तो आंसर इसका दोस्तों ये होना चाहिए, ओनली वन स्टेटमेंट। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, temple use pink sandstone from Rajasthan and use Italian marble, ठीक है, और बना है नागर स्टाइल से दोस्तों, तो दो स्टेटमेंट गलत है, बाकी हाँ दो राय नहीं है। फर्स्ट हिंदू टेम्पल है ये दुबई में या यूएई के अंदर बनाया गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री आपके स्क्रीन पर आ रहा है, बताइए दोस्तों, वर्ल्ड रिस्टोरेशन फ्लैगशिप, मैं आज आपको तारीख सत्रह मार्च को बता रहा हूँ, इस टॉपिक से यूपीएससी क्वेश्चन जरूर पूछेगा इस बार आपके। मैं लास्ट टाइम भी कहा था इस टॉपिक से पूछेगा, लास्ट टाइम नहीं पूछा। इस साल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों आपके लिए ये वर्ल्ड रिस्टोरेशन फ्लैगशिप प्रोग्राम। मैंने लास्ट टाइम भी कहा था जब क्लीन गंगा को या मिशन गंगा को इसमें शामिल किया गया था, तब भी कहा था पूछेगा, नहीं पूछा इस बार, इस बार जरूर पूछेगा आपसे ये। तो इस बार कौन कौन सी परियोजनाएं शामिल की गई हैं दोस्तों इसके अंदर, आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, कौन कौन से ऑप्शन सही हैं बता सकते हैं मुझे आप लोग। इस बार जरूर जरूर क्वेश्चन आएगा दोस्तों, मेरा गला एक्चुअली बैठ गया है थोड़ा सा। बता पाएंगे दोस्तों कौन सा स्टेटमेंट सही होगा इसका? टू थ्री टू और फोर, टू थ्री फोर, इसका दोस्तों आंसर सही है। लिविंग इंडस इनिशिएटिव को शामिल किया गया है और एकियन एनकांडा सोशल मूवमेंट को शामिल किया गया है दोस्तों। दो चार को शामिल किया गया, बेल्ट एंड रोड नहीं है इसमें, ग्रीन वॉल इनिशिएटिव शामिल नहीं है इसके अंदर। आइए बात करें तो थोड़ा सा सुन लीजिए, वर्ल्ड रिस्टोरेशन फ्लैगशिप प्रोग्राम अभी हाल में यूएन ने घोषित किए हैं, सात वर्ल्ड रिस्टोरेशन प्रोग्राम लॉन्च किए हाल में यूएन ने। ठीक है, ये कहाँ फैसला किया गया? यूएनईए की सिक्स्थ मीटिंग में फैसला किया गया। अब ये कॉन्सेप्ट है क्या पूरा फ्लैगशिप का दोस्तों? वर्ल्ड रिस्टोरेशन फ्लैगशिप जो है ये यूएन एक डिकेड बना रहा है पूरा दस साल के लिए, decade on ecosystem restoration, decade on ecosystem restoration, ये डिकेड चल रहा है दोस्तों पूरा यहाँ पर, और इस पंद्रह से पच्चीस का माफ कीजिएगा, डिकेड चल रहा है पूरा, और इसमें जो इकोसिस्टम है जो खराब हो चुके हैं उनको रिस्टोर किया जा रहा है। ठीक है, इसमें यूएनईपी सपोर्ट कर रहा है और फाओ सपोर्ट कर रहा है। जैसे हमारा क्लीन गंगा मिशन लॉन्च किया गया था लास्ट ईयर के अंदर शामिल किया गया था, तो उन्होंने चार पांच ये शामिल की हैं, उनमें से दोस्तों दो ने दो को शामिल किया गया है, टू एंड फोर को आपके लिए। ठीक है ना, तो टू और फोर के लिए शामिल किया गया आपको यहाँ पर, बाकी नहीं शामिल की गई है इस लिस्ट में दोस्तों। तो लिविंग, लिविंग इंडस इनिशिएटिव और एक्सियन एंडिना सामाजिक आंदोलन को शामिल किया गया है दो कैटेगरी में आपकी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। Following water bodies of world largest of brackish water, कौन सा दोस्तों? अगर मैं बात कहूँ तो खारे पानी का सोर्स है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों कौन सा है? क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर है, बताइए कौन सा ऑप्शन सही है इसमें, कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? फोर नंबर लिख के बताइए, फोर नंबर का ये सही होगा सर। हाँ दोस्तों फोर नंबर बताइए इसका आंसर क्या होगा? फोर का बी चिल्का लेक, बाल्टिक सी दोस्तों। आइए बात करें बाल्टिक सी, मैंने क्यों कहा आपसे यहाँ पर, तो बाल्टिक सी दोस्तों अभी हाल में बाल्टिक सी में क्या पाया गया, पहले तो स्टोन एज की दीवार पाई गई है समुद्र के नीचे, वो अलग बात है, लेकिन बाल्टिक सी नॉर्थ अटलांटिक का भाग है, हम जानते हैं, इसका एक्सटेंशन है अपने आप में। और कई देश हैं, डेनमार्क है, स्वीडन है, फिनलैंड है, रशिया है, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Germany घेरे हुए हैं चारों तरफ से इसको यहाँ पर दोस्तों। तो ये जो है ये वर्ल्ड का largest expensive brackish water in the world, तो एक प्रकार से खारे पानी की लेगून टाइप का एक प्रकार से फैला हुआ है अपने आप में। बहुत बड़ी इसकी गल्फ ऑफ बोथनिया भी है इसके आसपास, गल्फ ऑफ फिनलैंड भी बना है इसके आसपास दोस्तों। तो काफ़ी बड़ा है अपने आप में गल्फ ऑफ बाल्टिक सी या बाल्टिक सी अपने आप में, जो ब्रैकिश वाटर का पार्ट है अपने आप में आ, दुनिया का लार्जेस्ट। तो क्वेश्चन चार का होगा आंसर ए दोस्तों। आइए पांच की बात करें आपके साथ, पांच की बात करें हम लोग यहाँ पर काजी नींबू। आइए दोस्तों बात करें काजी नींबू की एरा। तो ये खट्टा फल है दोस्तों, जो स्वास्थ्य के लिए और सुगंध के लिए जाना जाता है, अपने खट्टा फल है। Recently accorded the state status of state fruit by the Mizoram government. इसे मिजोरम सरकार ने हाल में अपना एक राज्य फल का दर्जा दिया है और 2019 में इसको जीआई टैग मिला था इस आ, काजी नेमू को दोस्तों। क्या जानते हैं कितने कथन इनकरेक्ट हैं, कितने कथन गलत हैं दोस्तों, बताना है आपको यहाँ पर कौन कौन से कथन गलत हैं, ये पूछा है क्वेश्चन नंबर पांच आपके मैंने। कौन कौन से गलत हैं कथन इसके अंदर, एक कथन, दो कथन, तीनों कथन गलत हैं या कोई गलत नहीं है? कुछ बताना चाहेंगे मुझे आप इसके बारे में?
एक कथन गलत है सर, दो कथन गलत हैं, तीन गलत हैं। ओके दोस्तों, ये आ, कथन गलत है, ये सही स्टेटमेंट है, तीसरा भी सही है। ये मिजोरम का ना होकर असम का स्टेट फूड का स्टेटस दिया गया दोस्तों, उसको असम के स्टेट फूड का स्टेटस दिया गया है सर, ठीक है। तो मिजोरम सरकार ने नहीं, असम सरकार ने। मिजोरम का स्टेट फ्रूट है पैशनेट फ्रूट, पैशन फ्रूट या पैशनेट फ्रूट दोस्तों, ये मिजोरम का स्टेट फूड है, याद रखिएगा। तो असम स्टेट ने इसको दर्जा दिया है अपने राज्य फल का, यहाँ पर काजी नींबू को, याद रखिएगा। एरोमा अच्छा होता है इसका, हेल्थ के लिए अच्छा मानते हैं इसको हम लोग। एक प्रकार से लाइमन है, एक प्रकार से ये नींबू टाइप का होता है दोस्तों। यहाँ पर ये असमीज क्यूजीन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है अपने आप में। तो इसको बात मैं बताया आपको यहाँ पर ये डिब्रूगढ़, काचर, चिरांग ये इलाकों में मिलता है आराम से यहाँ पर। ये जीआई टैग मिला था 2019 में। और पैशन फ्रूट जो है दोस्तों स्टेट फ्रूट है मिजोरम का। पैशन फ्रूट लुक लाइक बैंगन टाइप दिखता है पैशन फ्रूट, तो पैशन फ्रूट को मिल दर्जा मिला मिजोरम का, बहुत पहले मिल चुका है, ठीक है। काजी नेमू फॉर असम, याद रखेंगे हम लोग यहाँ पर। मूव करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छह आपके स्क्रीन पे आ रहा है। Which of the following animals are endemic only in India दोस्तों, इसमें से कौन कौन से ऐसे पशु हैं जो कि भारत में मिलते हैं? वंडेरू, इंडियन एलिफेंट, नीलगिरी तहार, एक सिंगी गैंडा या एशियाटिक लॉयन। कौन कौन से मिलते हैं दोस्तों? ये तो मिलता है, सब जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप लोग, तो ये ऑप्शन तो सब में है, वैसे ये ऑप्शन तो सब में ही है, कोई नुकसान नहीं है। आ, नीलगिरी तहार भी मिलता है सर इंडिया में ही, नाम ही नीलगिरी तहार इसका, ओके मिलेगा भी नहीं सर, ये भी ऑप्शन हर जगह है सर, ये ऑप्शन भी हर जगह है सर। ये रॉयनो पूछ चुका है यूपीएससी सर, ये इंडिया मिलता है पक्का है, इंडियन एलिफेंट इंडिया मिलता है पक्का है सर। बताएं दोस्तों क्या आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है सिक्स नंबर, क्या आंसर हो क्वेश्चन सिक्स का सर? टू थ्री फोर फाइव। दोस्तों आंसर लिख रहे हैं तो क्वेश्चन लिख दीजिए सामने, कौन से क्वेश्चन का आप आंसर दे रहे हैं वो लिख दीजिए, तो समय थोड़ा बचेगा आपका मेरा दोनों का। तो यहाँ पर दोस्तों इंडियन एलिफेंट ना बांग्लादेश में मिलता है दोस्तों, श्रीलंका में मिलता है ये तो, इंडिया में मिलता है, तो ये हर जगह मिल रहा है दोस्तों। एक सिंह गेंडा नेपाल में मिलता है दोस्तों, भूटान में मिलता है आपके यहाँ पर, यहाँ भी मिलता है दोस्तों, इंडिया मिलता है, ये भी नहीं मिलता है। वंडेरू है जो केवल दोस्तों भारत में मिलता है, जी हाँ। तो इसका आंसर होगा वन थ्री फाइव, यानी कि बी ऑप्शन इसका दोस्तों, इसका आंसर होगा बी यहाँ पर हमारे पास, क्योंकि ये वंडेरू है, इसे हम कहते हैं जो लॉयन टेल मकाऊ होते हैं ना, लॉयन टेल मकाऊ, सिंह पुंछ बंदर, सिंह पूंछ, इनकी टेल जो होती है वो शेर टाइप होती है बंदरों की, उन्हें कहते हैं वेंडेरू हम लोग, ठीक है ना। तो वेंडेरू कहलाते हैं सिंह पुंछ मकाऊ या सिंह सिंह पुंछ बंदर, ये मिलते हैं वेस्टर्न घाट में आपको, ठीक है। तो वंडेरू known as lion tail macaque दोस्तों, आ, ये मिलता है आपको वेस्टर्न घाट में मुख्यतः, ठीक है, वेस्टर्न घाट में। ऑल इन इंडिया मिलता है दोस्तों ये सिंह पूंछ वंगा, इसके अलावा एशियन एलिफेंट तो कंबोडिया, म्यांमार, भूटान, श्रीलंका, थाईलैंड जगह मिलते हैं। नीलगिरी तहार केवल इंडिया मिलता है दोस्तों। एशियाटिक लॉयन केवल इंडिया मिलता है, गुजरात के मिलते हैं, गिर हमारे एशियाटिक लॉयन मिलते हैं दोस्तों, आपको याद होगा। चलो आगे बढ़ते हैं आपके संग, आगे चलेंगे हम लोग यहाँ पर, तो इसका आंसर होगा वंडेरू, नीलगिरी तहार और एशियाटिक लॉयन। आगे बढ़ते हैं आपके साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों सेवन नंबर आपके स्क्रीन पे आ चुका है। एडजर्नमेंट बात करें दोस्तों इस स्थगन प्रस्ताव की, तो सर्वोच्च न्यायालय में स्थगन कौन ला सकता है? सर्वोच्च न्यायालय में स्थगन कौन ला सकता है? सर कहाँ से क्वेश्चन लाते हैं, कभी सुना नहीं है। अब यार इसमें सुना नहीं है मतलब क्या कहूँ यार, मैं कोई अन्य क्वेश्चन तो ला नहीं रहा हूँ आपके लिए, सुने हुए होने चाहिए क्वेश्चन आपके यार, पढ़ते रहते हैं current affairs में, सुनते रहते हैं इन चीज़ों को हम लोग, थोड़ा ध्यान से सुनिए, जो नहीं आता उसको नॉलेज तरह पढ़ लीजिए, जो आता है कोई बात नहीं। With reference to the adjournment Supreme Court दोस्तों याद रखिए, कोई वकील या काउंसिल कह सकता है कि जनाब आज मेरा मन नहीं है, आज मैं तारीख दे दीजिए मुझे, वो स्थगन स्थगन ला सकता है बात के ऊपर, वो एडजर्नमेंट ला सकता है। जी हाँ, वकील एक केस में एक बार, बाय वन पार्टी और the counsel case only once. जी हाँ, एक पार्टी एक बार में या पूरे केस की अवधि में एक बार में वो स्थगन ला सकती है, बिल्कुल ला सकती है। लेकिन अगर सुनवाई हो रही है बेल की या एंटीसिपेटरी बेल की, इस मामले में स्थगन नहीं लाया जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है, नहीं लाया जाएगा। और कई मामलों में नहीं आ सकता स्थगन प्रस्ताव, जैसे कि आ, सुप्रीम कोर्ट ने भी हाल मीटिंग कहा, कहा भैया आप इतना ज़्यादा स्थगन मत मांगा करो, इससे मुश्किलें होती हैं, लंबी तारीखें लंबी लग जाती हैं। तो यहाँ पर जैसे बेल के बारे में चर्चा हो रही है तो स्थगन नहीं आ सकता। जहाँ पर सरेंडरिंग की बात, सरेंडर की बात हो रही है, वहाँ स्थगन नहीं आ सकता है। ठीक है, तो अगर वो interim order operating in favour of the party वो सीक्स एडजर्नमेंट, तो यहाँ पर इंटरिम ऑर्डर दिया जा रहा है, उस पर नहीं आएगा दोस्तों। कहीं ना कहीं स्थगन इन चीज़ों पर नहीं आ सकता है। कुल मिलाकर कौन लाता है स्थगन? लॉयर लाता है, उसका काउंसिल लाता है, जो चाहता है कि अगली तारीख दे दी जाए, स्थगन दे दिया जाए उस प्रस्ताव पर उनको। व्हाट एवर, याद रखिएगा स्थगन कॉन्सेप्ट है हमारे कोर्ट के अंदर। कोई वकील, दोनों पार्टियों कोई वकील ला सकता है और पूरे केस में एक बार ला सकता है, और उसके बाद बेल वाले मामले पे, बेल के दिन सुनवाई बेल की हो रही है जिस दिन, उस दिन स्थगन नहीं लाया जा सकता। ठीक है, चलो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन बताइए तो उसका आंसर क्या होगा, पढ़ के थर्टी सेकंड दीजिएगा।
ओके सर, ओके मैम, क्या होगा इसका आंसर दोस्तों? आपकी स्क्रीन पे जो क्वेश्चन दिख रहा है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट, ये दोस्तों दुबई में आयोजित किया गया था, दुबई में आयोजित हुआ था ये, ठीक है। तो ये दिल्ली में नहीं हुआ, दुबई में हुआ, तो ये गलत है। यूनाइटेड जनरल असेंबली नहीं दोस्तों, इसी नाम का ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट ऑर्गेनाइजेशन, वो इसको कराता है, यानी ये भी गलत है दोस्तों आपका। और हाँ, ये बात सही है कि सरकारों को कैसे काम करना चाहिए, इनोवेशन का कैसे यूज़ करें सरकारें, उस पर चर्चा होती है। जी हाँ, तो इसका स्टेटमेंट ये सही है आपका कि वैश्विक समस्या समाधान के लिए नवाचार का फायदा कैसे उठाएं सरकारें हमारी, बिल्कुल सही बात है। ये दोनों गलत है दोस्तों, जो दुबई में किया गया, इंडिया को इस बार गेस्ट ऑफ ऑनर बनाया गया था इसका, इसका आंसर होगा इसलिए केवल वन, ओनली वन दोस्तों इसका आंसर होगा, ठीक है। याद रखिएगा इंडिया को तुर्की और कतर के साथ बनाया गया था गेस्ट ऑफ ऑनर इसका। कहाँ हुआ ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट दोस्तों 2024 का हुआ आपका, दुबई में हुआ दोस्तों ये समिट दुबई में कराया गया। कौन कराता है? वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट ऑर्गेनाइजेशन को कराता है दोस्तों। अल्टीमेट गोल है इसका, जो कि चर्चा करते हैं कि जो चैलेंजेस आ रहे हैं, ग्लोबल चैलेंजेस आ रहे हैं, उनका यूज़ कैसे करें इनोवेशन टेक्नोलॉजी उन चैलेंजेस से लड़ने के लिए। तो इसका आंसर होगा ए यहाँ पर, आ, बाकी ऑप्शन गलत होंगे। उम्मीद कर रहा हूँ क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके स्क्रीन पे आ रहा है। अलास्का पॉक्स चर्चा में रहा अभी, एक व्यक्ति की मौत भी हुई यहाँ पर। अलास्का पॉक्स के बारे में चर्चा करते हैं, अपना विचार कर। अलास्का जो अमेरिका का इलाका है, अलास्का, अलास्का पॉक्स दोस्तों, the viral infection caused by the orthopox virus. ये दोस्तों ऑर्थोपॉक्स वायरस से होने वाला वायरल संक्रमण है। जानवरों इंसानों दोनों को संक्रमित कर सकता है। चेचक, काउपॉक्स और एमपॉक्स, मंकी पॉक्स जिसको बोलते हैं हम लोग एमपॉक्स से संबंधित है। क्या बोलते हैं दोस्तों अलास्का पॉक्स से क्या जानते हैं हम लोग यहाँ पर? अलास्का पॉक्स के बारे में हम क्या जानते हैं? अलास्का पॉक्स में कितने कथन सही हैं दोस्तों? अभी अमेरिका में हाल ही में एक व्यक्ति की मृत्यु हुई इस अलास्का पॉक्स के चलते बहुत सालों बाद। आइए बात करें दोस्तों इसके आंसर कौन कौन से होंगे। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर नाइन्थ नंबर है दोस्तों, ये बताइए नाइन्थ का आंसर क्या होगा। आइए चर्चा करें नाइन्थ का आंसर दोस्तों सी है, तीनों स्टेटमेंट सही हैं। First person state US has died. जी हाँ दोस्तों, अलास्का पॉक्स से अमेरिका के व्यक्ति की मौत हो गई। ये होता है दोस्तों ऑर्थोपॉक्स, ऑर्थोपॉक्स वायरस फैमिली से होता है ये, ठीक है। आ, ये एनिमल को और ह्यूमन दोनों को इम्पैक्ट कर सकता है और कई प्रकार के आ, कई प्रकार के पॉक्स जैसे small pox, cow pox, M pox आदि से जुड़ा हुआ है दोस्तों। ये पेट्स में जैसे घरेलू कुत्ता होता है, बिल्ली होती है, वो भी कैरी कर सकते हैं इस वायरस दोस्तों। जी हाँ, तो ये भेड़ों में होता, भेड़ियों में होता है या कई प्रकार के चूहों में मिलेगा आपको ये।
छोटे जीवों में होता है, माफ़ कीजिएगा, लेकिन घरेलू जीवों में पहुंच सकता है ये, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो तीनों स्टेटमेंट ठीक हैं, ये तीनों स्टेटमेंट ठीक हैं, आंसर है सी इसका। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन पे आएंगे आपके साथ हम लोग। क्वेश्चन नंबर टेन, ये दोस्तों एनवायरनमेंट का टॉपिक है आपका, सिम्बायोटिक रिलेशन का। सिम्बायोटिक रिलेशन पढ़ा होगा आपने, पैरासाइट होती है, कंपटीशन होता है, म्यूचुअलिज्म होता है, कम्युनिज्म होता है, कई प्रकार के होते हैं, परजीविता, सहभोजिता या पारस्परिकता या फिर प्रतियोगिता, कंपटीशन की बात करते हैं हम लोग यहाँ पर, म्यूचुअलिज्म की बात करते हैं, कंपटीशन की बात करते हैं। तो बताइए संबंध किस प्रकार का, यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है, पूछता बहुत है यूपीएससी। जो पानी में पाए जाते हैं, खारे पानी, ब्रैंकलस दोस्तों ये, और स्विमिंग क्रैब्स जो होते हैं, इनके बीच क्या पैरासाइट संबंध होता है? जी हाँ, बैंकल्स क्या करता है, केकड़े जो भी खाते हैं उसको यूज ये कर लेता है, तो केकड़े बेचारे भूख से मर जाते हैं यहाँ पर, तो ऐसे परजीविता है। जी हाँ, ये पैरासाइट है, ये बर्कनल्स खा रहा है, जो भी केकड़े खा रहे हैं उसको खा जाता है बर्कनल्स, तो जी हाँ बिल्कुल सही है। क्लाउन फिश और सागर एनिमोज दोस्तों, तो ये समुद्री घास जो होती है, बिल्कुल तली में जो घास होती है ना समुद्र की, इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें रेत आ जाती है समय के साथ, रेत का सेडिमेंट जम जाते हैं, और जब क्लाउन फिश यहाँ से गुजरती है इस रेत में से होकर, तो रेत को साफ कर देती है और वो घास को साफ हो जाती है। उसके बाद क्लाउन फिश छुप जाती है इसके अंदर आकर, जिससे बड़े शिकारियों से बच सकती है। जी हाँ, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, यानी कि सहजीविता है इनके बीच में, यानी कि पारस्परिकता है, यानी कि ये ऑप्शन है, यानी कि ये गलत है आपके लिए, तो सेकंड गलत है, यानी कि मतलब। तीसरा ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आ, हम बेक और वन बात करते हैं। ये जो होता है दोस्तों वेल के ऊपर पनपता रहता है बर्कलेस, वेल के ऊपर पनपता रहता है वर्कलेस इस केस में, और वेल को नुकसान नहीं पहुंचाता है ये, ये वेल को नुकसान नहीं पहुंचाता है, वेल के ऊपर पनपता है बस, वेल जाती है उसमें चलता है, वेल को नुकसान नहीं पहुंचता, इसको फायदा होता है। एक का कोई नुकसान फायदा नहीं, एक को फायदा, ये संबंध कहलाता है सहभोजिता दोस्तों, ठीक है, यानी कि ये इसका है और ये इसका है, तो दो गलत हो गए आपके इस प्रकार यहाँ पर। और कोरल स्पॉन्ज दोस्तों कंपटीशन है इनके अंदर, इंटर स्पीसीज कंपटीशन है इनके अंदर दोस्तों, कोरल्स में और स्पंज में। जी हाँ, दोनों एक ही चीज़ के कंपटीशन करते हैं, इनका प्रतिस्पर्धा है। एक और चार सही है, आंसर होगा टू इसका दोस्तों, आंसर होगा टू इसका। एक बार चेक कर लीजिए। स्विमिंग को क्रैब्स की बात करें दोस्तों, यहाँ पर पैरासाइट संबंध है इनके बीच में, क्योंकि यहाँ पर जो पैरासाइट है लिव करता है, रहता है उस स्पीसीज के अंदर दोस्तों, ठीक है। क्लाउन फिश और बताया मैंने इनके बीच में संबंध किस प्रकार का, दोस्तों म्यूचुअलिज्म संबंध है इनके बीच में, ठीक है। ब्रैंकल्स और हम्बे का संबंध किस प्रकार का है, सहगामिता का है, सहभोजिता का है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर होस्ट स्पीसीज को ना तो असर पड़ता है और ना ही नुकसान पहुंचता है उसको। कोरल स्पंज के बीच क्या है दोस्तों, इंटर स्पीसीज कंपटीशन के बीच पाया जाता है दोस्तों, कोरल्स और स्पंज के बीच में यहाँ पर हो पाएगा। तो इसका आंसर होगा यहाँ पर दोस्तों दो ठीक है, आंसर होगा बी केवल इसका। चलिए मूव करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। यहाँ तक कहानी सही चल रही है, यहाँ तक सभी क्लास ठीक चल रहा है दोस्तों हमारे बीच, उम्मीद कर रहा हूँ सब कुछ ठीक है।
आइए बात करते हैं सेकेंड हाफ पर अपने आज के। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दोस्तों, गल्फ स्ट्रीम चर्चा में है कुछ दिनों से। Is a warm ocean current that originate from the Gulf of Mexico. जी हाँ, ठीक बात है, गल्फ ऑफ मैक्सिको से आती है करंट सर, बिल्कुल ठीक लग रहा है सुनने में ये। Is a vital conveyor belt between regulate the climate of South Atlantic Ocean. ये दक्षिण अटलांटिक ओशन में वेदर को या उसके, उसके जलवायु को कंट्रोल करती है। ओके, ये अटलांटिक मेरिडोनियल बात करें, मेरिडियनल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन का पार्ट है, तो का हिस्सा है दोस्तों। क्या बोलते हैं आप, कौन कौन से स्टेटमेंट सही है? क्वेश्चन नंबर इलेवन दोस्तों आपके स्क्रीन पे आ चुका है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? एनीवन ग्यारहवें का आंसर बताना चाहेंगे मुझे आप, इलेवन नंबर क्वेश्चन का, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर कौन सा है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपकी स्क्रीन पर ये। आ, दोस्तों बात सही है, लेकिन ये साउथ अटलांटिक में नहीं होता, नॉर्थ अटलांटिक को रेगुलेट करता है। तो एक आपको जानते ही जाता है आपका यहाँ से निकल ग्रीनलैंड की ओर, तो ये इसका आंसर गलत होगा। बाकी दो स्टेटमेंट ठीक है दोस्तों, इसका आंसर होगा ओनली टू यहाँ पर, ठीक है ना। चलिए, तो नॉर्थ अटलांटिक का होता है दोस्तों, साउथ में नहीं होता, तो इसका बाकी सब ठीक है, लेकिन बस ये केवल नॉर्थ अटलांटिक को ये करता है, ना कि साउथ अटलांटिक को, ठीक है। पार्ट होता है एएमओसी का, अटलांटिक मेरिडियनल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन का दोस्तों, ठीक है ना। चलो मूव करते हैं दोस्तों सेकंड नंबर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपके यहाँ पर। यहाँ बात हो रही है दोस्तों सॉफ्ट शेल टर्टल की, नदी के कछुओं की, लीथ कछुओं की बात हो रही है। आइए बताइए इसका आंसर क्या होगा। लीथ कछुओं की बात कर रहे हैं। They are large fresh water turtle species endemic to peninsular India. ये दक्षिण भारत में मिलते हैं केवल आपके स्थानीय यहाँ के, और ये फ्रेश वाटर कछुए हैं। They are currently not protected under any act of the parliament. इनको किसी भी कानून के तहत प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। और ये बेसिकली इनके ऊपर जो कवर होता है उसीलिए होती है दोस्तों, वो धीरे धीरे खत्म हो जाती है, ऐसे ग्रो करते जाते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, कितने कथन सही हैं पूछा है मैंने आपसे यहाँ पर, कितने कथन सही हैं। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन दोस्तों, कितने कथन सही दिख रहे हैं आपको यहाँ पर। लीथ सॉफ्ट शेल टर्टल दोस्तों, जब भी सॉफ्ट शेल टर्टल आ जाए मान लीजिएगा ये नदी के कछुए हैं, फ्रेश वाटर कछुए हैं दोस्तों। जी हाँ, तो मीठे पानी कछुए होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। प्रायद्वीप भारत मिलते हैं, ये भी ठीक बात है। तमिलनाडु मिलेंगे मुख्यतः दोस्तों आपको ये, कावेरी रिवर इनका मेन स्पॉट है, कावेरी रिवर, वहाँ मिलते हैं काफ़ी ये। आ, इन्हें प्रोटेक्शन मिला हुआ है दोस्तों किससे, 1972 के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में आते हैं दोस्तों। शेड्यूल वन के जीव हैं ये, क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं अपने आप में, अत्यधिक संकटापन्न प्रजाति है दोस्तों ये, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल एक का पार्ट है। इसके अलावा दोस्तों ये तीसरा स्टेटमेंट ठीक है यहाँ पर, इनके कवच पर ओसेली होती है जो बड़े होने पर फीकी पड़ती जाती है, ये भी ठीक है दोस्तों। दूसरा भी ठीक है, दूसरा गलत है, तो आंसर होना चाहिए मेरे, मेरे ख्याल से आंसर होना चाहिए दोस्तों यहाँ दो।
जी हाँ ठीक है, पढ़ लीजिए एक बार। कावेरी वाटर में इसको पाया गया दोस्तों, कावेरी रिवर में इसको पाया गया, ठीक बात है यहाँ पर। और ये जो लिथ होता है यहाँ पर बात करें, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है आईयूसीएन की लिस्ट में, और इसको प्रोटेक्शन दिया गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में, शेड्यूल वन का जीव बनाया गया है दोस्तों इसको, ठीक है। हो जाएंगे दोनों स्टेटमेंट हमारे, हो जाएंगे बारह तक, ओके है कहानी पूरी हमारी। आएंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आएंगे आपके साथ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आएंगे जल्दी से। नॉमिनल जीडीपी में सजाइए ऑर्डर वाइज दोस्तों, नॉमिनल जीडीपी में कौन कौन टॉप पर है, कौन उसके बाद है, बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, आप लोग बताइए मुझे। नॉमिनल जीडीपी में सजाइए इनको एक बार, कौन सा आंसर मैच करता है नॉमिनल जीडीपी के लिहाज से, बताइए दोस्तों। नॉमिनल जीडीपी में क्या मैच करता है, इनमें ऑर्डर क्या है। नॉर्मल जीडीपी के लिहाज से अमेरिका वर्ल्ड की लार्जेस्ट इकोनॉमी है दोस्तों, तो नंबर तीन एक पर होना चाहिए, नंबर तीन सब में एक ही है तो नंबर तीन है दोस्तों पहले। फिर चाइना सेकंड पे है, नंबर चाइना सेकंड पर है दोस्तों इस लिस्ट में। जी हाँ, तीन और दो, सब में तीन और दो है, बिल्कुल मैच कर रहा है अपना अब तक। इसके बाद जर्मनी का नंबर आ गया है दोस्तों, जर्मनी टॉप पर आ गया है, तो जर्मनी फोर्थ नंबर है जो आपका दोस्तों वो होना चाहिए इसके बाद, तो जर्मनी का नंबर होना चाहिए, तो ये three two four, three two four इनमें से कोई होना चाहिए। और फिर आ गया जापान मंदी के बाद यहाँ पर, तो मंदी पाँच पर दोस्तों, तो ये ऑप्शन मैच करता है आपका, ये आंसर होगा सी दोस्तों। जी हाँ, उसका इंडिया है पांचवें स्थान पर, तो पांचवें स्थान पर इंडिया है इस समय यहाँ पर, तो इसका आंसर है दोस्तों सी। जी हाँ, सी होना चाहिए। जापान अभी भी हमसे ऊपर है नॉमिनल जीडीपी में दोस्तों, ठीक है ना, तो इसका आंसर होगा सी। जी हाँ, इसका आंसर सी है। USA, China, Germany, Japan, India. उम्मीद कर रहा हूँ याद हो जाएगा दोस्तों आपको ये। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों आपके साथ। उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक है, सब ये बता रहे हैं इसका आंसर क्यों है। इंडिया पांचवें नंबर पे ना बेटा, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी इंडिया की, याद तो है हमको। अभी जापान फोर्थ पे आ गया, जर्मनी थर्ड पे चला गया रिसेशन के बाद, तो इंडिया तो फिफ्थ पर ही है। इंडिया की थोड़ी पोजीशन बदली है हमारी नॉमिनल जीडीपी के लिहाज से। आइए दोस्तों नेशनल कोल इंडेक्स की बात करें, राष्ट्रीय कोल सूचकांक की बात करें आपके साथ। राष्ट्रीय कोल सूचकांक, ठीक है। आ, ये बेसिकली प्राइस बताता है कि यार डिफरेंट माइनिंग में क्या प्राइस चल रहा है, विदेशों से कितने का कोयला आ रहा है, कहाँ से कितना कोयला कितने का मिल रहा है, जिससे कहीं ना कहीं माइनिंग बिडिंग बेहतर हो सके। तो अलग कोयले के रेट क्या चल रहे हैं उसकी जानकारी देता है दोस्तों कोल इंडेक्स आपको यहाँ पर। इसका बेस ईयर ग्यारह बारह का है और इसे सी एम डी पी आई ने तैयार किया है दोस्तों। तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको यहाँ पर, आधार वर्ष ग्यारह बारह और उसकी अवधारणा केंद्रीय खान योजना डिजाइन संस्था ने तैयार की है। कितने कथन सही है बता पाएंगे कि मुझे आप लोग, कितने कथन सही हैं इसमें से?
ट्राई करना चाहेंगे दोस्तों नेशनल प्राइस प्राइस इंडेक्स के बारे में, कोल प्राइस इंडेक्स के बारे में। याद रखिएगा ये स्टेटमेंट ठीक है, यहाँ बिल्कुल ठीक है। जो भी प्राइस चल रहे हैं, जितने भी सेल्स चल रही हैं कोयले की, चाहे वो इम्पोर्टेड कोल हो, डोमेस्टिक कोल हो, या किसी आपने कहीं से मंगाया है बाहर से उसका कोल की बात करें, सब में प्राइस क्या चल रहा है जिससे माइनिंग ऑक्शन में अच्छी प्राइस हमको मिल सके। पहला स्टेटमेंट ठीक है। इसका बेस ईयर ग्यारह बारह नहीं है दोस्तों, सत्रह अठारह का बेस ईयर है इसका, सत्रह अठारह का बेस ईयर है इस कोयला इंडेक्स का, यानी ये गलत है। और इसको तैयार किया है दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने, कोलकाता का जो अपना संस्थान है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्टैटिस्टिक्स, उसने तैयार किया है। और मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ कोल दोस्तों, जिसने इसको काम करने को कहा था। तो मिनिस्ट्री ऑफ कोल मंत्रालय ने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्टैटिस्टिक्स को कहा था बना के दीजिए इंडेक्स, बना दिया उन्होंने इंडेक्स आपके लिए, नेशनल कोल इंडेक्स। तो पहला सही, दूसरा गलत, तीसरा गलत, आंसर होगा दोस्तों ओनली वन यहाँ पर, ठीक है, ओनली वन। कोल इंडेक्स बताया मैंने आपको यहाँ पर, मिनिस्ट्री ऑफ कोल जारी करता है हर महीने। इसको तैयार किसने किया है? इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट कोलकाता ने दोस्तों तैयार किया है आपके लिए। और इसका बेस ईयर क्या है, फाइनेंशियल ईयर क्या है, सत्रह अठारह का इसका बेस ईयर है दोस्तों। हो पाएगा यहाँ पर आप पता करते हैं कि ऑक्शन प्राइस कितने का है, इंपोर्टेड प्राइस कितने का है, नोटिफाइड प्राइस कितने का है, उसके बाद प्राइस तय करते हैं भारत के अंदर कोयले के। हो पाएगा टॉपिक दोस्तों। पंद्रह नंबर पे हम लोग आ रहे हैं, चौदह तक सब कुछ ठीक हो तो बता दीजिए मुझे फटाफट, चौदह तक सब कुछ ठीक हो तो। अगर बेस प्राइस बेटा हमेशा हंड्रेड मानेंगे ना, कोई बेस इंडेक्स लेंगे हंड्रेड मानेंगे बेस प्राइस को, ठीक है सर, सब कुछ ठीक है हमारे बीच। आइए मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जल्दी से आपके साथ। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, मार्शल आर्ट और ओरिजिनेटिंग स्टेट किस स्टेट से आया है दोस्तों मार्शल आर्ट, बताइए मुझे। यूपीएससी पूछ चुका है इस पर क्वेश्चन, फिर पूछ सकता है। Khukri from Nagaland, Gatka from Punjab, Kalaripayattu from Kerala और क्राव मागा फ्रॉम असम। जी हाँ दोस्तों, कितने कथन सही हैं इसमें से, कितने मैच सही हैं बताइए मुझे यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपकी स्क्रीन पर है, बीस करेंगे टोटल क्वेश्चन हम, बताइए जल्दी से। पांच क्वेश्चन और देखेंगे दोस्तों उसके बाद जल्दी से हम लोग फिर क्या बोलते हैं, कौन सा कथन सही है, एनीवन? या देखिए दोस्तों आपकी Daily Test Series चालू हो रही है। Daily Test Series कब से हो रही है सर? छब्बीस मार्च से, जिसका आपको PDF या आपको जो टेस्ट मिला करेगा वर्ड फॉर्म में, इसका प्रिंट आउट निकाल सके आराम से आप हिंदी और इंग्लिश में, वो मिलेगा आपको ऐप पर, इसका सॉल्यूशन मिलेगा ऐप पर, लेकिन वीडियो डिस्कशन होगा यूट्यूब के ऊपर। तो यूट्यूब पर डिस्कशन होगा, आप चाहें तो बाय कर सकते हैं, ना चाहें तो आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। इसके प्रिंट आउट और सॉल्यूशन के लिए आप यूट्यूब पर जाकर इसको हमारे ऐप पर जाकर डाउनलोड कर सकेंगे। तो दोस्तों दो और तीन बता रहे हैं सही मैच है मुझे यहाँ पर, दो और तीन बताया जा रहा है सही मैच है।
गटका बेटा पंजाब का है, बिल्कुल सही है पंजाब का। कलियापट्टू मद्रास का या केरल का, माफ़ कीजिएगा केरल का है, सही मार्शल आर्ट है केरल का, ये बता चुके हैं। क्रव मागा दोस्तों इसराइल का है, असम का नहीं इसराइल का है ये दोस्तों। और खुकरी डांस हमारे गोरखा समुदाय के लोग करते हैं, गोरखा करते हैं, गोरखनाली खुरकी डांस, ना कि नागालैंड के हमारे फाइटर करते हैं, ये करते हैं गोरखा समुदाय के लोग। तो ये गलत है दोस्तों, ये भी गलत है और दो सही हैं, इसका आंसर होगा सिर्फ टू दोस्तों। याद रखिए इंडिया चाइना जब से गालवान घाटी क्लैश हुआ है, गालवान घाटी क्लैश में धक्का मुक्की हुई थी और मार्शल का उन्होंने यूज़ किया था धक्का मुक्की करके। अगर हमारे सैनिकों को ये मार्शल आर्ट आता तो शायद हम उनको ज़्यादा अच्छे ढंग से हरा सकते थे। इसलिए अब भारतीय सेना में शामिल किया गया है कि मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग भी दी जाएगी, देसी मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दी जाएगी हमारे सैनिकों को, जिससे वो हाथापाई में भी बढ़िया उनको हरा सकें यहाँ पर। तो मार्शल आर्ट कई प्रकार करमागा बताया मैंने आपको दोस्तों, इसको इसराइल में यूज़ करते हैं, इसराइली आर्मी यूज़ करती है। कलेरपट्टू की बात करें केरल का है दोस्तों, गटका की बात करें पंजाब का है हमारे यहाँ पर, और खुरकी की बात करें दोस्तों तो गोरखा समुदाय करता है खुरकी को हमारा यहाँ पर, ठीक है ना। चलिए, तो गालवान हिंसा के बाद इंडिया और चाइना की बात करें तो आर्मी तय कर रही है कि मार्शल आर्ट को ऐड किया जाएगा रेगुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ। तो जब मार्शल आर्ट तैयार शामिल किया जाएगा तो upsc जरूर क्वेश्चन पूछेगा आपसे, मार्शल आर्ट की टेक्निक कौन कौन सी इंडिया में है दोस्तों। जो लिखा तो वो तो है ही है, इनके अलावा भी कई टेक्निक हैं। हम थांगटा की बात करें, कई प्रकार की टेक्निक और है इंडिया में दोस्तों जो मार्शल आर्ट की यूज़ करते हैं। मुष्टि युद्ध की बात करें या आ, हम बात करते हैं एमपी का मल्लखम्ब की बात करें, कई प्रकार के और मार्शल आर्ट भी इंडिया में है दोस्तों हमारे यहाँ पर, जो ट्रेडिशनली चले आ रहे हैं राज्यों के अंदर हमारे यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। थोड़ा याद रखिए, काम आएंगे आपके लिए। क्वेश्चन पंद्रह खत्म होता है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर, अच्छा ये मुष्टि कहाँ का है? मुष्टि, मुट्ठी या मुष्टि, ये कहाँ का मार्शल आर्ट है बताएंगे मुझे आप? एनीवन नोज कहाँ का है मुष्टि या मुट्ठी? मुट्ठी से मारते हैं दूसरे को, फीस्ट पंचिंग होती है, फीस्ट से बहुत मारते हैं एक दूसरे को वो लोग। एनीवन कहाँ का है ये लोकल? यूपी। चलिए ओके, बात करें दोस्तों कॉन्स्क्रिप्शन की, यहाँ पर अनिवार्य भर्ती की बात करें, अनिवार्य भर्ती की, ठीक है। अगर किसी देश में कॉन्स्क्रिप्शन है तो मतलब अनिवार्य नामांकन होगा वहाँ पर। तो सेना में शामिल होने के लिए किस देश में भर्ती के संबंध में विचार है, कॉन्स्क्रिप्शन किया गया है, तो वहाँ कंपलसरी एनरोलमेंट होता है। जी हाँ, कई देश है, म्यांमार की बात करें, साउथ कोरिया की बात करें, वहाँ पर आपको अपने जीवन का एक भाग सेना के लिए रखना पड़ता है, सेना में देना पड़ता है दोस्तों, ठीक है। तो एक भाग आपको सेना में देना पड़ता है वहाँ पर।
ठीक है, तो ये है सही बात है। इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 23 कहता है कि सरकार आपको सेना में शामिल करा सकती है, कि सरकार का अधिकार है कि वह अनिवार्य सेवा ले सकती है आपसे। क्या ऐसा कर सकती है सरकार? आर्टिकल 23 क्या कहता है? बेगारी, बलाश्रम, क्या सरकार आपको सेना में शामिल होने के लिए भर्ती अनिवार्य की अनुमति देती है कि शामिल होना पड़ेगा आपको? क्या बोलते हैं दोस्तों, ये क्या होगा इसका आंसर? नहीं दोस्तों, याद रखिएगा, जी हाँ, ये अधिकार मिलता है भारत के अंदर। सरकार चाहे तो आपको अनिवार्य सेवा करा सकती है, लेकिन इसे बलाश्रम नहीं माना जाएगा। तो सरकार चाहे तो आपको सेना में शामिल होने का काम दे सकती है या कोई और भी काम दे सकती है, तो इसे बलाश्रम या फोर्स लेबर नहीं माना जाएगा आर्टिकल 23 के तहत। ये स्टेटमेंट ठीक है, ये स्टेटमेंट ठीक है दोस्तों आपका। और इंडिया में आज तक अनिवार्य नहीं किया गया, कभी भी हमारे भर्ती के संबंध में अनिवार्यता नहीं लाई गई है, तो ये गलत स्टेटमेंट है दोस्तों ये, और ये सही है। आंसर होगा केवल 2 यहाँ पर। उम्मीद करूंगा क्लियर है आपको साथ। तो आगे बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग यहाँ से। अभी हमने म्यांमार में देखा, हम लोगों ने म्यांमार में क्लियर कर दिया, कंपलसरी कर दिया सेना में शामिल होना वहाँ पर। चलिए इंडिया देख लीजिए, इंडिया में वॉलंटियर ही हमारे यहाँ पर वॉलंटियर है। आर्टिकल 23 सरकार को अधिकार देता है कि अनिवार्य वो कर सकती है, इसे बलाश्रम नहीं माना जाएगा, ठीक है। बट इंडिया ने कभी इस प्रोविजन को अप्लाई नहीं किया है आर्टिकल 23 के प्रावधान को दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ई एफ टी ए पढ़ते हैं रहते हैं हम लोग। ई एफ टी ए दोस्तों सही मेंबर है यू के इसके अंदर नहीं, यू के मेंबर बिल्कुल नहीं है। 4 मेंबर हैं इसके अंदर केवल, जो नॉन ई यू के, जो यू के नहीं है वो 4 देश मेंबर हैं इसके, तो पहला गलत हो गया इस प्रकार। Member of the F E F T restricted upon the continent of Europe, केवल यूरोपीय महाद्वीप तक हैं चारों देश। जी हाँ बिल्कुल ठीक बात है, केवल यूरोपियन महाद्वीप तक हैं चारों देश, ठीक है। और टेपा साइन जो हुआ है इसमें इन्वेस्टमेंट की बढ़ाने की बात भी की गई है। जी हाँ, हंड्रेड बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे ये एफ टी ए के देश आने वाले सालों में, ये कहा गया है टेपा के अंतर्गत। जी हाँ, तो ये बिल्कुल सही बात है, यूरोप तक ही सीमित है, ये नहीं होना चाहिए। इसका आंसर होना चाहिए दोस्तों हमारे पास 2 होगा इसका आंसर, यानी कि ओनली बी होगा इसका आंसर। इसका आंसर हमें ए क्यों दिया है, आ, क्या गलत है दोस्तों यहाँ पर, ये गलत है। अच्छा पूछा कितने गलत है, माफ कीजिएगा, पूछा कितने गलत हैं, तो एक गलत है, बाकी दो सही हैं। एक गलत है तो इसका आंसर हो जाएगा इस केस में ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। इसका आंसर ए होगा सेवनटीन का अपना। पूछा गया कितने गलत है, तो एक गलत है केवल, इसमें दो सही स्टेटमेंट है।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर, 20 क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं टोटल। साइड रिपोर्ट दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, साइड रिपोर्ट आपको दिखाई दे रही है, आंसर भी देख ही लिया आप लोगों ने वैसे तो। साइड रिपोर्ट दोस्तों आइए बात करें, state of India digital economy, side state of India digital economy दोस्तों, इसे नीति आयोग ने जारी किया है? नहीं, नीति आयोग ने इसको जारी नहीं किया है दोस्तों। Is the third largest digital country the world, जी हाँ, दुनिया में भारत तीसरे स्थान पर डिजिटाइज वर्ल्ड में, अमेरिका और चीन के बाद। ये चिप्स फ्रेमवर्क पे, जी हाँ, 5 पिलर चेक की गई है, कनेक्टिविटी कितनी अच्छी, हार्नेसिंग कितनी अच्छी, इनोवेशन, प्रोटेक्शन एंड सस्टेनेबिलिटी। जी हाँ, तो चिप्स फ्रेमवर्क पर तैयार की गई, जी हाँ बिल्कुल चिप्स फ्रेमवर्क पर तैयार की गई है, लेकिन इसे नीति आयोग द्वारा तैयार नहीं किया जाता, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारे यहाँ पर बी होगा इसका आंसर कि दो स्टेटमेंट सही है। तो कौन जारी करता है ये, इसको रिलीज करता है दोस्तों, बड़ा सा नाम देख रहे हैं यहाँ पर संस्था का आप, Indian Council for Research and International Economic Relation, I C R I E R, इसे जारी करता है I C R I E R नाम का संस्थान दोस्तों, इसने जारी किया है, और ना कि नीति आयोग जारी करता है इस रिपोर्ट को यहाँ पर, ठीक है ना। इसने जारी किया, बताया भारत तीसरे स्थान पर है दुनिया में अमेरिका और चीन के बाद, ठीक है। चलो, और 5 पिलर होते हैं दोस्तों, 5 पिलर इनके क्या क्या बताया मैंने आपको यहाँ पर, 5 पिलर, तो 5 पिलर कहलाते हैं इसके। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 19, आइए बात करें आपके साथ क्वेश्चन नंबर 19 की एक बार। सीमियन शब्द चर्चा में आया दोस्तों, सीमियन की बात हुई थी, पीछे बात की सीमियन हमने बात की थी। सीमियन क्या होते हैं, सीमियन शब्द क्या होते हैं? बंदरों की प्रजाति जो पूरी दुनिया में रहती है, पौधों की नई प्रजाति जो केवल वेस्टर्न घाट में रहती है, दक्षिणी चीन सागर में कोई आइलैंड है दोस्तों, या कोई जीवाश्म रिकॉर्ड है, 20 मिलियन साल पुराना कोई फॉसिल रिकॉर्ड पाया गया है। क्या कहेंगे दोस्तों आप, क्या है सीमियन, कौन होते हैं सीमियन? जी हाँ दोस्तों, ये प्राइमेट्स होते हैं, बंदरों की प्रजाति एक प्रकार से यहाँ पर ये, ठीक है। तो बंदरों की प्रजाति को बोलते हैं सीमियन हम लोग यहाँ पर, ये आंसर होगा इसका। तो वेस्टर्न घाट में जाएंगे तो मिल जाएंगे आपको ये कई प्रकार के, तो दुनिया मिलते हैं सीमियंस दोस्तों, ठीक है। तो टूरिस्ट संपर्क में आने से इनका व्यवहार बिगड़ता जा रहा है, चर्चा आई है दोस्तों कुछ दिनों पहले। तो यहाँ पर हम बात करें सीरियंस की, ये सीमियंस हर दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं। सीमियंस बंदरों की प्रजाति है, दुनिया में हर जगह पाई जाती है सीमियंस प्रजाति दोस्तों आपके लिए, ठीक है। चलो एक लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, एक लास्ट क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों अपनी ये बता दूं मैं आपको, जो डेली पीटी टेस्ट सीरीज चालू हो रही है उसमें भी ऐसे ही क्वेश्चन होंगे आपके, सॉल्यूशन होगा, लेकिन वहां पर जो PDF मिलेगी आपको उसमें वर्ड फाइल में होगा, प्रिंट आउट निकाल सके आराम से आप, ठीक है ना। और हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा वहाँ पर वो, तो ऐसे में आपके लिए आसान रहेगा। बाकी डिस्कशन हम ऐसे ही करा करेंगे आपके साथ यूट्यूब क्लास के अंदर अपनी, ठीक है। ओके, लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्रस्टेशियस बताइए, क्रस्टेशियस जो शब्द है अपने आप में, ये नरम बाह्य कंकाल होते हैं और खंडित शरीर वाले अकशेरुकी जीवों का समूह है। जी हाँ, group of invertebrates, soft exoskeleton and the segmented body. दोस्तों क्या जानते हैं इसके बारे में? All crustaceans are aquatic animal. जी नहीं, आ, कुछ आ, जो क्रस्टेशियंस होते हैं दोस्तों वो ज़मीन पर भी रह सकते हैं, टेरिटोरियल भी हो सकते हैं, यानी सभी नहीं होते हैं, तो ये तो गलती है, कंफर्म मुझे मालूम है। क्रस्टेशियंस स्किन मसल्स ऑक्टोपस शामिल हैं।
स्क्विड शामिल होगा तो बहुत नीचे हो जाएंगे दोस्तों, ये तो ये तो नहीं होगा इसके अंदर। तो एक लगता है, मुझे लगता है पहला इसका आंसर होना चाहिए। आइए चेक करते हैं आप लोग आपके लिए। इसका आंसर है दोस्तों डी, पहला भी नहीं, यानी तीनों गलत हैं इसके स्टेटमेंट, तीनों गलत हैं दोस्तों इसके स्टेटमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर इन्वर्टेड एनिमल्स है और वही लार्ज ग्रुप ऑफ आर्थ्रोपॉड दोस्तों, ठीक है। और सॉफ्ट एक्सोस्केलेटन नहीं है दोस्तों अपने आप में ये, तो ये थोड़ा सा इनके जो ग्रुप होता है मजबूत बॉडी वाला होता है दोस्तों, कहीं ना कहीं इनका हार्ड एक्सोस्केलेटन होता है इनका, कहीं ना कहीं हार्ड एक्सोस्केलेटन है अपने आप में, ना कि सॉफ्ट एक्सोस्केलेटन है कोई, ठीक है। तो हार्ड अपने आप में, ठीक है। आ, कुछ खास नहीं है दोस्तों यहाँ पर। तो पहला भी गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा भी गलत है। कुछ जमीन पर भी रहते हैं दोस्तों और कुछ जीव पाए जाते हैं खारे पानी के अंदर भी। तो श्रिम्प लाइक पाए गए हैं चिल्का लेक के अंदर दोस्तों, शिल्क चिल्का चिल्का लेक में पाए गए हैं, श्रिम्प टाइप पाए गए हैं कुछ जीव यहाँ पर, ठीक है। चलो हाँ, तो इसमें ऑक्टोपस नहीं आएगा, सीधी बात यह है दोस्तों यहाँ पर। तो उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों बीस क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे आपको आज के, ठीक है। तो बीस क्वेश्चन अगर आपने देख लिए दोस्तों तो आज का हमारा कोटा खत्म होता है। ये है आपका WhatsApp Group दोस्तों, और अब तक नहीं जुड़े अब तक WhatsApp Group पर जुड़ जाइएगा, और अब तक नहीं जुड़े अपने व्हाट्सएप चैनल पर आप जुड़ सकते हैं दोस्तों। हमारे इस व्हाट्सएप चैनल पर आप लोग स्कैन कर लीजिएगा और जुड़ने का प्रयास कीजिएगा हमारे इस व्हाट्सएप चैनल से, जिससे आपको क्लास की जानकारी प्राप्त हो सके, क्या बैच आ रहे हैं वो जानकारी आपको मिल सके। और शाम में जो लेक्चर हुआ है बिग फोर सरप्राइज वाला देख लीजिएगा, आपके काम को चीज़ें हो सकती हैं इसके अंदर। नेक्स्ट सेवन डेज तैयारी करेंगे हम लोग यहाँ पर, अभी क्लास को रोकेंगे। उम्मीद कर रहा हूँ इस बीस में से आपने अगर आठ भी किए हैं, आठ क्वेश्चन भी ढंग से कर लिए हैं दोस्तों, आप मान के चलिएगा काफ़ी अच्छा आपका चांस है। सात से आठ क्वेश्चन भी आपने अगर बीस में से कर लिए हैं तो ठीक है। चलिए अभी दीजिए आगे, मुलाकात होगी कल आपके साथ, मुलाकात होगी कल आपके संग।